Hello students, आज इस वीडियो में हम करेंगे miscellaneous exercise on chapter 2 जिसमें inverse trigonometric function के question number 8 से लेके 12 तक हम करने जा रहे हैं तो question 8 था है कि prove that 10 inverse 1 over 5 plus 10 inverse 1 over 7 plus 10 inverse 1 over 3 plus 10 inverse 1 over 8 is equal to pi by 4 तो इसका solution करने के लिए यहां पे हम left hand side में जो हमें दे रखा है पहले हम उसको लिख लेते हैं और फिर जो है इसमें formula यूज़ करेंगे 10 inverse A plus 10 inverse B वाला और उसके द्वारा जो है हम इसको right hand side के equal prove करने का प्रयास करेंगे तो पहले हमने left hand side को जैसे लिखा है तो अब जो है first two terms जो है 10 inverse 1 upon 5 plus 10 inverse 1 upon 7 इनको एक साथ लेते हैं और 10 inverse 1 upon 3 plus 10 inverse 1 upon 8 को अलग लेते हैं तो इन दोनों में यह formula लगाएंगे तो पहले यहां पे है 10 inverse जैसे यहां पर हमने A लिया 1 by 5 और B लिया 1 by 7 तो A plus B आ गया और नीचे 1 minus में A into B यानिके 1 upon 5 into 1 upon 7 इसी तरह से यहां भी लगाएंगे यहां 10 inverse A plus B हो जाएगा जो A यहां पे 1 upon 3 है और B 1 upon 8 है और नीचे 1 minus में A into B यानिके 1 upon 3 into में 1 by 8 हो गया अब जो है इसको simplify करेंगे 10 inverse लिखा और वह 7 और 5 का LCM 35 और 35 से 5 को डिवाइड किया तो 7 7 को 1 से multiply कि 7 7 से 35 को divide कि 5 5 को 1 से किया तो 5 तो नीचे जो है हमारे पास 1 minus में 1 upon में 35 है और इसी तरह से यहां पर जो है 10 inverse होगा और 3 और 8 का LCM 24 होगा और यहां पर जो है 8 plus 3 उपर हमारे पास आ जाएगा cross multiply होके और नीचे जो है 1 minus में 1 over 24 हो गया अब जो है इसको simplify करेंगे तो यह हो गया 10 inverse 7 plus 5 12 हो गया यानिके 12 over 35 और नीचे जो है 35 LC हम लेंगे तो 35 minus 1 34 हो गया तो 34 over 35 हो गया अब जो है इस साइड में 8 plus 3 जो है वो हो जाता है 11 तो यहां पर 11 over 24 होगा और नीचे 24 LC हम लेंगे तो 24 minus 1 याने 23 23 over 25 हो गया तो यहां 35 से 35 cancel हो इदर 24 से 24 cancel हो गया और यहां यह 2 से cancel हो जाएंगे तो 6 और नीचे 17 हो गया तो इस तरह से हमारे पास 2 terms आ गई जो पहले 4 थी अब दो रहेगे 10 inverse 6 upon 17 और दूसरी term होगे 10 inverse 11 over 23 तो यह जो है इसमें एक बाब फिर से 10 inverse A plus B वाला formula लगाएंगे तो यह हो जाएगा 10 inverse A plus यह हो गया और यह 1 minus में A into B A जो है 6 over 17 है और B जो है 11 upon 23 है तो यहां हमने क्या करना है कि इसमें 17 और 23 का LCM लेना है उपर नीचे और फिर इसको solve करना है तो क्योंकि हमारे को 5 by 4 इसको बनाना है तो इनकी value 1 के equal आने ही पर चाहिए तो यही जो है हम यहां देखते हैं तो यहां हमने लिखा इसको equal to 10 inverse कि और फिर जो है 17 और 23 का LCM हमने लिया तो इसका LCM लेने के लिए हम इसको खाली multiply करके यहां पर लिख रहे हैं और जो है बाद में इसको simplify करेंगे तो यहां पर हम लिख देंगे 17 into my 23 नीचे और उपर जो है फिर हमारे पास इसको solve करना होगा तो उस तरह से हम इसको कर देंग तो नीचे लिखते हैं 17 into 23 और उपर जो है हमारे पास आ जाएगा 23 को 6 से multiply करेंगे जो है क्योंकि 17 और 23 दोनों जो है आपके co-prime है तो इनका product ही LCM की form में आता है तो यहां पर हो गया यह 23 को 6 से multiply करेंगे तो 138 इसी तरह से 17 को 11 से multiply करेंगे तो 187 जो है यहां पर आता है तो यह हो गया 187 तो इस तरह से अब नीचे जो है हमारे को 1 माइनस में यह 6 को 11 से करेंगे multiply तो 66 आ जाएगा और 17 को 23 से multiply करेंगे तो 7 यहां पर multiply करने के लिए हम जो है इसको as it is एक पर फिर से लिख जैते हैं लेकिन हमारे को इसको multiply तो करना ही पड़ेगा क्योंकि नीचे बन के place पे जब हम scale से हम लेंगे तो इसकी value रखने ही पड़ेगी तो उसी क्रम में आगे चलते हैं तो यहां पर 138 प्लस 187 जो है इसका sum करते हैं तो 8 और 75 हो गया और फिर 1 करी हो गया और 3 और 8 11 प्लस में 12 और यह 12 प्लस का करी हो गया तो यह 325 आ गया और यहां पर 17 हमारे पास अब हमारे को क्योंकि हमने 17 इंटू 23 ही LCM लिया है लेकिन उसकी value जो है आनी चाहिए तो 173 जा 51 आ गया 5 कह रही हो गया 17 टू जा 34 प्लस 5 जो है 39 हो गया यानकि 391 हमारे पास आता है तो यह जो है इसमें से अगर हम 66 माइनस करते हैं तो 325 हमारे पास फिर से आ ग जाएंगे और 1 के equal हमारे पास आ जाएगा तो 10 inverse 1 जो है यह आता है और हम जानते हैं कि 1 जो है 10 की value पाइवाई 4 पे होती है तो 10 inverse 1 जो है पाइवाई 4 की equal है जो राइट हंड साइड अब 9th question देखते हैं तो इसमें प्रूव करना है कि 10 inverse root x जो है वह equal है 1 upon 2 cos inverse और bracket में 1-x upon में 1 plus x जहां x जो है belong करता है 0 to 1 को तो इस तरह से जो है यहाँ पे left hand side जो है हमारी वो 10 inverse root x है तो उसको यहाँ पर हम लिख देंगे और फिर जो है कोशिश करेंगे कि यह cos inverse x में change हो जाए तो cos inverse में change होने के लिए इसको जो है 2 10 inverse root x बनाना पड़ेगा उसके लिए जो है हम इसको 2 से multiply करेंगे और 2 से ही divide कर देंगे और 1 upon 2 भी आपको दिखा रहा है कि इस तरह से 1 upon 2 आना चाहिए तो यह हो गया 1 upon 2 10 inverse और root x हो गया अब 2 10 inverse root x है इसको जो है cos inverse में change किया जा सकता है और उसके लिए जो formula लगेगा वो होगा cos inverse 1 minus x root x का square upon में 1 plus में root x का square क्योंकि हमारे को पता है कि 10 inverse अगर x होता है या theta भी ले सकते हैं तो यह होता है cos inverse 1 minus x square upon में 1 plus x square क्योंकि यहाँ x की जगा root x है तो उसका square जो है वो x में बदल जाएगा तो इस तरह से जो है यह हो जाएगा cos inverse और यहाँ पर 1 minus में root x का square क्योंकि 10 x नहीं है यहाँ पर 10 inverse root x है तो root x को ही लिखना है दोनों जगा अब square root of x का square जो है वो x के equal होता है तो यह हो जाएगा 1 minus x और नीचे हो जाएगा 1 plus x तो यह आ गया और यही जो है हमारा right hand side है और हमारे को जो 2 करना था तो 9th question आपको अच्छे जो समझ में आ गया होगा अब अगले question पर हम जो चलेंगे 10th question और यह question काफ़ important question है एक्जाम inverse square root of 1 plus sin x plus में square root of 1 minus sin x upon में square root of 1 plus sin x minus में square root of 1 minus sin x को जो है x upon में 2 के equal to करना है जहां x जो है विलॉंग करता है 0 to pi by 4 पे तो जो left hand side है इसको एक बार हम लिख देते हैं और फिर जो है इसके अंदर इस तरह से करेंगे कि इसको हम change कर दें आप इसको दो तरीके से कर सकते हैं एक तो sin x को जो है आप cos में change करके भी कर सकते हैं पाई वाले फार्मूले से और जो है दूसरा यह है कि one को जो है cos x और sin x में change करके भी कर सकते हैं तो मैं यहां पर इसको cos x और sin x के square वाले फार्मूले से one को change करके करन और one minus cos x वाला formula लगा के इसको फिर simple किया जा सकता है, next question में हम उसी तरीके से करेंगे, इसलिए इस question को मैं different तरीके से कर रहा हूं, तो cos जो है यहां पर cotton verse x है और यह जो है हमारे पास जो one है, उसकी जगा हम लिख रहे हैं, cos square x upon 2 और जो है, plus में sin square x by 2, तो यह जो है, इस तरह से यहां x by 2 इसलिए लिया है, क्योंकि जो sin x है, यह 2 sin x by 2 into में cos x by 2 में बदला जा सकता है, इसलिए जो है हमने इसको इस तरह से लिया है कि a square plus b square plus 2a भी आ जाए, तांकि a plus b का whole square बन जाए, इसी तरह से दूसरे वाले को भी यहां ऐसे करेंगे, cos square x by 2, plus में sin square x by 2, और जो है, यहां पे minus 2 sin x by 2, cos x by 2 लेते हैं, तांकि यह जो है, a minus b के whole square में change हो जाए, a square plus b square minus में 2a b है, और नीचे भी इसी तरह से करेंगे, यहां एक बात ध्यान रखने की है, कि आपको इस question में sin square x by 2, plus में cos square x by 2 नहीं लिखना है, वो यह इसी लिए नहीं लेना है, क्योंकि उपर जो है, plus का sign है, और हमारे को फिर यह 10 में बदल जाएगा, और तो answer जो है वो, उसको आपको फिर एक दो step और बढ़ा के solve करना पड़ेगा, अगर बाहर cot inverse की, यह 10 inverse होता, या उपर minus नीचे plus होता, तो आप पहले sin square x by 2 और फिर cos square x by 2 लेके इसको कर सकते थे, यह बात आपको ध्यान में रखने चाहिए, तो जो है, इस तरह से हमने इसको दोनों उपर नीचे अब लिख दिया है, तो अब हम इसको change कर सकते हैं, तो यह cot inverse जैसे आपके पास है ही, तो इसको as it is लिख देंगे, और यहां bracket के अंदर यह हो गया, cot x by 2 प्लस में sin x by 2, तो यह लिखा और इसका all square हो गया, अब बाहर माइन, यहां plus का sign है, तो plus का sign लगाएंगे, और यह हो जाएगा, cos x by 2 माइनस के sin x by 2 का all square, तो यह आपके पास जो है यह आ गया, सेम इसी तरह जो है नीचे भी आ जाएगा, और यह जो हो जाएगा, आपका cos x by 2 प्लस में sin x by 2 का all square हो गया, और यहां माइनस का sign, और यह हो गया, square root of cos x by 2, cos x by 2 है यह, और माइनस में sin x by 2, तो इसका all square हो गया, अब यह जो जितने भी all square हैं, यह square roots को cancel कर देंगे, तो इस तरह से जो है, हमारे पास यह caught inverse आ गया, और यह square से square root हट गया, और हमारे पास आ गया, cos x by 2, प्लस में sin x by 2, और यहां पे plus का sign है, तो as it is, आ जाएंगे, cos x by 2, माइनस में sin x by 2, अब नीचे जो है, यह हो गया, cos x by 2, प्लस में sin x by 2, और यहां माइनस के sign के वेज़े से, अंदर वाले sign change हो जाएंगे, तो माइनस के cos x by 2, प्लस के sin x by 2 हो गया, अब जो है, देखिए, यह sin x by 2, sin x by 2 से cancel होगे, और नीचे cos जो है, वो कट गया, तो यह उपर जो है, हमारे पास 2 cos x by 2, और नीचे 2 sin x by 2 बच जाएगा, मैंने जैसे आपको पहले बता रहा था, कि आपको cos x by 2, प्लस sin square x by 2 ही लेना है, अगर उपर प्लस हो, नहीं तो क्या होता कि cos कट जाते हैं, और sin बच जाता, तो यह आपका 10 x by 2 में change हो जाता, इस step पे आपको आके, मेरी वो बात समझ में आ गई होगी, अब यह हो गया cot inverse और यह हो गया cot x by 2, और जैसा कि आप देख रहे हैं, यह अपने principle value ब्रांच में है, तो इसको cot inverse और bracket में cot x by 2 को हम x by 2 के equal लिख सकते हैं, तो यह हो जाएगा equal to x by 2, और यही जो है इसका right hand भी है, right hand side भी है, तो यह हमें prove करना था, वो गया, और आपको यह question अच्छे से समझ में भी आ गया होगा, अब यह question जो हम करने जा रहे हैं, 11th question इसमें prove करना है कि 10 inverse square root of 1 plus x, minus में square root of 1 minus x, upon में square root of 1 plus x, plus में square root of 1 minus x, वो prove करना है, pi by 4, minus में 1 by 2, cos inverse x, जहां x जो है, वो minus के 1 upon root 2 से लेके 1 के बीच में, यानि के 1 से बराबर है, या छोटा है, लेकिन minus के 1 upon में root 2 से बड़ा है, या बराबर है, तो यहां पे left hand side हमने जो दे रखी है, 10 inverse square root of 1 plus x, minus में square root of 1 minus x, और नीचे square root of 1 plus x, और यहां पे जो है, plus के आपको लिया square root of 1 minus x, जैसे कि हमने पिछले question में आप से कहा था कि उपर plus हो, तो और बार, तो जो है, आपने बार court inverse था, तो आपने जो है, इसको इस तरह से लिया था, cos square x by 2 plus sin square x by 2, लेकिन इस question को उस तरह से करने की जोट नहीं है, यहां पर आप जो है, x को जो है, आप cos theta मान सकते हैं, तो उसके लिए cos x का जैसे formula 2 cos square x by 2 minus 1, और इससे cos x का दूसरा formula है, 1 minus में 2 sin square x by 2, तो इससे क्या आता है, कि 1 plus cos x जो है, वो 2 cos square x by 2, और जो है, 1 minus cos x जो है, वो 2 sin square x by 2, के equal होता है, तो इससे आप भली बाती परिच्चित हैं, और अप अच्छे से इन फार्मोलों को जानते हैं, यहां पर मैंने इनको दुबारा से आपको remind करने के लिए लिख दिया है, तो इसको अगर हम use करते हैं, तो यहां पर मैं x use कर रहा हूँ, आप इसकी जगाए a या theta भी use कर सकते हैं, और अगर आप यहां पर इसको x को cos theta मानते हैं, और यहां से आपको संकेत में मिल जाएगा, एक idea भी मिल जाएगा कि x को क्या मानना है, तो यहां पर left hand side को एक बार जो है change करके हम फिर से लिख देते हैं, यहां के x की जगा जो है cos theta लिख दिया, तो यह जो है हमारा उपर में square root of one plus cos theta minus में square root of one minus cos theta, और नीचे denominator में root of one plus cos theta plus में root of one minus cos theta आ रहा है, तो one plus cos theta जो है वो हो जाएगा two cos square x by two में change उपर भी और नीचे भी और इसी तरह से one minus cos theta जो है, वो हो जाएगा two sin square theta by two में, तो इसमें जो है इस तरह से उपर भी और नीचे भी दोनों ही तरीके से यह change हो जाएंगे, पास जो है इसकी वज़ा से क्या होगा कि square में क्योंकि value आ रही है तो square root तो अपने आप भटी जाएंगे और question जो है वो simple हो जाएगा आईए अगले step में इसको simplification करते हैं तो यहाँ two का square root जो है वो root two आएगा और cos square theta by two square root से बाहर निकल के cos theta by two हो जाएगा इसी तरह से यहाँ पर minus और root two sin theta by two आ जाएगा तो यह हमार पास आए और नीचे भी इसी तरह से आएगे root two cos theta by two और यहाँ पर plus में root two sin theta by two आ जाएगा अब आप देख रहे हैं कि अगर हम इसको जो है root two cos theta by two से डिवाइड कर दें तो यहाँ पर हमारे को one मिल जाएगा और नीचे root two से root two cancel होगा sin theta by two upon में cos theta by two हमारे पास आ जाता है जिसे हम अगले step में 10 theta by two भी लिख सकते हैं आप चाहें तो इसी step में भी इसको 10 theta by two लिख सकते थे तो इसी तरह से नीचे one plus में sin theta by two upon में cos theta by two यानिके 10 theta by two आपके पास आ गये तो यह जो है इस तरह से change हो गया 10 inverse और one minus 10 theta by two और नीचे हो गया one plus 10 theta by two तो यह आ गये अब जो है आप ने क्या करना है कि इसमें one है जो उसको 10 pi by four लिख देना है क्योंकि 10 pi by four की value one होती है तो यह हो जाएगा 10 pi by four right hand side में आपके pi by four भी आपको यह idea दे रहा है कि आपको क्या करना है तो यह हो गया 10 pi by four minus में 10 theta by two और जो पहले था वही लिख दिया और नीचे जो है नीचे वाले one को change नहीं करना है उसको identity जरी लिखना है लेकिन प्लस के बाद जो है इसको one से multiply हम कर सकते हैं कोई value चेंज नहीं होगी लेकिन यहाँ पे one की जगा 10 pi by four हम लिख देंगे और यह हो गया 10 theta by two अब यह जो है हमारे पास है 10 a minus में 10 b upon में one minus में 10 ने 10 b है तो यह हो जाएगा 10 a minus b तो a जो है यहाँ pi by four है और b जो है वो theta by two है तो यह हो गया इस तरह से अब यह क्योंकि principal branch value के अंदर ही आ रहा है 10 के principal value zero से जो है आपके pi by two से pi by two होती है उसके बीच में minus वाले से तो इसमें जो है यह उसी में आ रहा है तो यहाँ theta pi by four minus में theta by two और हो गया तो theta की value जो है वो cos inverse x है तो यह हो जाएगा pi by four minus में one by two cos inverse जो है x आ जाएगा और यही हमारी right hand side है अमीद है question आपको अच्छे समझ में आ गया होगा nine by four sin inverse two root two upon me three तो यहाँ जो है मारे पास left hand side है उसको हम एक बर लिख लेते हैं nine pi upon me eight और minus में nine by four or sin inverse one by three तो यह लिख लिया अब दोनों जो है terms जो है इन में से nine by four जो है हम common ले सकते हैं तो nine by four common ले लेंगे तो यह हमारे पास हो जाएगा पहले वाले में pi by two बच जाएगा और दूसरे वाले में sin inverse one by three बच गया तो अब जो है हमें पता है कि cos inverse x plus sin inverse x जो है वो pi by two के equal होता है तो उस formula को use करके हम जो है यहाँ पे x की जगए one by three है तो यह हो गया cos inverse one by three वो इस formula से हुआ sin inverse x plus cos inverse x is equal to pi by two तो इससे जो है pi by two minus में sin inverse x जो है वो cos inverse x हो गया क्योंकि यहाँ x जो है one by three है तो यह cos inverse one by three हो गया तो यह जो है हमारा right hand side नहीं है क्योंकि right hand side में sin inverse में आना चाहिए तो हम इसको जो है sin inverse में बदल देते हैं खाली nine by four तो हमारे पास आ रहा है उसको as it is लिख दिया और cos inverse जो है a upon में b वाला formula लगाएंगे वो cos inverse a upon में b यहाँ उपर inverse लगाना रह गया तो inverse लगाके कि cos inverse a upon में b equal to sin inverse square root of b square minus a square upon में b तो यहाँ पे जो है इस तरह से होगा और तो यहाँ हम क्या करेंगे कि cos inverse जो है one by three उसकी जो है जो है वो one है b जो है वो three है तो यह हो जाएगा sin inverse और three का square और minus में a का square यानिके one का square और नीचे जो है three तो यह three का square nine और one का square one यानिके nine minus one जो है वो eight हो गए तो यह root eight हो गए और नीचे three हो गए तो अब जो है हम eight जो है इसके two into two into two हो गए तो two का एक pair जो है बार आगया two बनके और अंदर एक two बच गया जो तीसरे वाला था और नीचे three आ गया जो हमारी right hand side उमेदा आपको वीडियो पसंद आयो कैसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्काइब जरूब